Hello friends, मैं Rupashree और हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे school report format कैसा होता है। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख ले। school report format में सबसे पहले लिखा जाता है एक्नॉलेजमेंट, उसके बाद सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट के बाद identification of school. Identification of school के अंदर school का जो भी आइडेंटिटी है, school का फोटो, मतलब जो भी ट्रेनी टीचर है उसके साथ इस टाइप से आइडेंटिफिकेशन ऑफ school जो है वो तैयार किया जाता है। school report format का वीडियो ऑलरेडी मतलब किस टाइप का होता है, बना बनाया हुआ फॉर्मेट मैंने यूट्यूब में डाला हुआ है। लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आई बटन में भी सेट कर दूंगी। जो वीडियो के कॉर्नर में आई बटन दिखता है वहां पे, वहां से डायरेक्ट क्लिक करके भी आपको वो वीडियो मिल सकता है, बना बनाया हुआ school report. ठीक है, इसके बाद हम लोग लिखते हैं कंटेंट। कंटेंट के बाद report on school internship programme. इसके अंदर में school का प्रोफाइल, टीचर्स पोजीशन, उस school में जो भी टीचर्स है उनका क्या पोजीशन है वो, एडुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ टीचर्स, जितने भी टीचर्स वहां पे है उनका एडुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, कैटेगरी वाइज टीचर्स, school में किस कैटेगरी के कितने टीचर है, सब्जेक्ट वाइज टीचर्स, किस सब्जेक्ट का टीचर कितना है और कौन-कौन है, क्लास वाइज स्ट्रेंथ, किस क्लास में कितना स्ट्रेंथ है, कितना स्टूडेंट है, ये सब का data report on school school programme में लिख, लिखेंगे। नेक्स्ट है फिजिकल एक्टिविटी। आप school में जो भी फिजिकल एक्टिविटी कराओगे वो आपको फिजिकल एक्टिविटी में यहाँ पे रिपोर्ट बनाना होगा। जैसे मॉर्निंग प्रेयर के लिए, योगा एंड पीटी के लिए, dance, passing ball, annual sport, इसके अलावा भी आप जो भी कराएंगे फिजिकल एक्टिविटी उसका रिपोर्ट आपको तैयार करना होगा। उसके बाद आता है कल्चरल एक्टिविटी। तो कल्चरल एक्टिविटी में जैसे रंगोली, म्यूजिक, ड्रामा, सॉन्ग, आप जो भी school में जाके कल्चरल एक्टिविटी कराएंगे उसके लिए आपको रिपोर्ट बनाना होगा। आफ्टर that जैसे क्लासरूम एक्टिविटी, तो क्लासरूम एक्टिविटी में speech, drawing, essay, quiz, parent teachers meeting, prize distribution, ये सब जो है वो क्लासरूम एक्टिविटी में आएगा। आप क्लासरूम के अंदर जो भी एक्टिविटी कराएंगे। इसके बाद कंक्लूजन जो कि लास्ट में लिखा जाता है। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया कि इस फॉर्मेट का इस्तेमाल करके कैसे करके school report तैयार किया जाता है। ऑलरेडी यूट्यूब में मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट में मैं एक साथ सजा दूंगी school internship करके, वहां से भी जाके आप लोग देख सकते हैं कि कैसे करके school का रिपोर्ट जो है वो तैयार किया जाता है।
तो दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें, ताकि जब भी कभी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आए तो नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचते रहे। Thank you.